फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरी किचन में। आज हम रस भरी रसीली जलेबी बनाएँगे। इसे देखते ही मुँह में पानी आ जाता है।
तो आप वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। यहाँ पर मैंने लिया है 1 cup maida. आप जो भी कटोरी कप है आपके पास, आप उसी से मेजरमेंट कीजिएगा फ्रेंड्स। लेबल करके आप सब कुछ लीजिएगा। तो मैंने एक सैसे eno लिया है। इससे जलेबी बहुत फूली फूली बनती है और बहुत क्रिस्पी बनती है। तो अब इसमें हम डालेंगे डेढ़ चम्मच desi ghi, ये घर का ही घी है। तो अब इसको हम हल्के हाथों से इसमें मिक्स कर लेंगे घी और eno को। मार्केट से आप जलेबी लाकर खाते हैं तो बहुत ही क्रिस्पी रहती है, बहुत टेस्टी रहती है। तो आज उसी अनुसार हम घर पे बनाएंगे होममेड जलेबी। तो बाज़ार से भी ज़्यादा अच्छी बनेगी, ज़्यादा अच्छी क्रिस्पी रहेगी और एकदम रस में डूबी रसीली जलेबी बनेगी। तो मैंने देखिए इसमें घी को मिक्स कर लिया मैदे में। अब यहाँ पर हम लेंगे 1 कप पानी, नॉर्मल पानी। तो इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका हम बैटर बनाएंगे। तो एक साथ में पानी बिल्कुल मत डालिएगा फ्रेंड्स, पानी थोड़ा-थोड़ा डालकर इसको मिक्स कीजिएगा। पहले तो इसमें लम्स बहुत सारे बन जाएंगे और गुठलियाँ भी बन जाएगी, तो इससे आप डरिएगा नहीं, बस इसको कंटिन्यू फेंटते रहना है। अब देखिए इसमें लम्स और गुठलियाँ सब कुछ ख़त्म हो गया है और बहुत अच्छा बैटर बन के तैयार हुआ है। तो बहुत ज़्यादा पतला और बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं बनाना है। मैं एक फिंगर में लगा के देख रही हूँ, टप टप चू रहा है। तो इसी तरीके से हमको बैटर बनाना है। तो हमारा बैटर बनके तैयार हो गया है और 1 कप पानी लगा है। जिस, जिस कप से मैंने लेबल किया था मैदा, उसी कप से मैंने पानी लिया था। पानी और भी लग सकता है, तो आप जब बनाएंगे तो अपना लेबल कर लीजिएगा फ्रेंड्स। तो मैंने एक पतीला रखा है गैस पर, इसके अंदर उसी कप से हम डालेंगे 1 कप चीनी। तो चार बड़ा टेब, चार बड़ा चम्मच और मैंने चीनी लिया है, क्योंकि चाशनी एकदम सी गाढ़ी बनानी है कि एक बार जलेबी खाओ तो मुंह में मज़ा ही आ जाए। तो मैंने आधा कप पानी लिया है, बस इतना ही पानी डालूंगी। अब इसका मैं चाशनी बनाऊंगी। तो गैस को मैंने ऑन कर लिया है और इसे अच्छी तरीके से पकाना है। तो इसे एक चम्मच से चलाते भी रहना है, नहीं तो चीनी ये जो है पतीले में चिपकने लगेगी और चाशनी आपकी अच्छी नहीं बनेगी।
तो अभी गैस का फ्लेम मीडियम ही रखिएगा। जब चीनी मेल्ट हो जाएगी सारी तो आप हाई फ्लेम करके इसको पका लीजिएगा। तो देखिए बबल्स आने लगे हैं चाशनी में। अब ये पकने लगी है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें हम तीन हरी इलायची डाल देते हैं, थोड़ा सा तोड़ के, और थोड़ा सा इसमें केसर के धागे डाल देते हैं। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपका मन है तो आप डालिए, वरना स्किप कीजिएगा। तो चीनी हमारी मेल्ट होना शुरू हो गई है, चाशनी पकना शुरू हो गई है। इसे हम सात से आठ मिनट तक पकाएंगे। चाशनी एकदम कड़ी बनाना है। तो ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से चाशनी हमारी पक रही है। जलेबी बनाने से पहले पहले आपका काम है चाशनी बनाना। तो चाशनी हमारी देखिए तैयार हो गई है पक के, लेकिन अभी हमें और पकाना है। तो थोड़ा सा मैं इसमें Orange food kalr डाल देती हूँ, कलर के लिए है ये, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, थोड़ा सा जलेबी सुंदर दिखने के लिए। तो मैंने इसे लगभग लगभग 10 से 12 मिनट पका लिया है और चाशनी हमारी गाढ़ी हो गई है। तो अब इसको हम चेक कर लेते हैं। सबसे पहले चाशनी हमारी कैसी बनी है। तो ये देखिए चाशनी हमारी बहुत गाढ़ी बनी है और बहुत एकदम देखिए तार नहीं होना चाहिए, नहीं तो जलेबी जब इसमें डालेंगे आप छान के तो जम जाएगी। तो तार नहीं लाना था। अब ये पक गई है, मैं गैस को बंद कर के इसको हटा देती हूँ गैस पर से। तो इसे रखते हैं साइड में। अब चलिए देखते हैं बैटर हमारा कैसे है। तो बैटर हमारा फूल के रेडी हो चुका है। मैंने इसको 20-25 मिनट तक ले ऐसे ही रख दिया था, तो ये फूल कर अच्छे से सेट हो गया है। मैं मैंने यहाँ पर एक गिलास लिया हुआ है। तो यहाँ पर फिर मैं वापस से ले लेती हूँ एक दूध की थैली या दही की थैली, जो मार्केट में दूध और थैली मिलती है दूध और दही की। और एक घर पे रखी हुई मैंने पॉलीथीन ली हुई है, जो चीनी भर के आती है मार्केट से, दुकानों पे मिलती है, तो वही वाली पॉलीथीन ली हूँ। या फिर आप पाइपिंग बैग ले लीजिए, या फिर आप जिसमें सॉस रखते हैं वो वाला डब्बा भी ले लीजिए, जो आपको इजी लगे, जो आपको सही लगे। तो मैं इस पॉलीथीन के अंदर सारे बैटर को डाल ली हूँ।
अब क्या करेंगे, इसको हम चारों तरफ़ से हल्के हल्के पकड़ कर एक जगह पे कर लेती हूँ। अब देखिए, अभी मैंने इसमें कट नहीं लगाया है, गिलास को रखेंगे साइड में, यहाँ पर एक रबड़ लगा देते हैं, इसको कवर कर देंगे, जिससे जब ये कढ़ाई में डालेंगे तेल के अंदर तो बैटर ऊपर नहीं जाएगा, एक ही जगह पे रहेगा। तो मैंने इसको रेडी कर लिया है। अब क्या करेंगे, एक सीजर लेके इसमें कट लगा देंगे छोटा सा, बहुत बड़े कट नहीं लगाऊँगी। जितना छोटा कट लगाएँगे उतनी ही कुरकुरी जलेबी बनती है। मोटी कट लगाएँगे तो मोटी जलेबी बनती है। तो ये देखिए मैंने छोटा सा कट लगाया है। इधर घी रख रख दिया था गर्म होने के लिए, तो मैंने पूरा घी लिया है एक कप। आप चाहें तो घी और तेल को दोनों को मिक्स करके ले सकते हैं। तो घी हमारा मेल्ट हो चुका है और देखिए गर्म भी हो गया है। तो इसमें हम थोड़ा-थोड़ा जलेबी के आकार में बैटर गिरा देंगे। तो देखिए जलेबी हमारी पकने स्टार्ट हो गई है फ्रेंड्स। ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और बहुत अच्छी बनती है जलेबी। तो इसको मैं उलट पलट दूंगी, दोनों साइड से इसको पका लूँगी। बहुत ज़्यादा हाई मीडियम में गैस का फ्लेम नहीं रखना है, थोड़ा सा मीडियम ही रखिएगा। तेल बहुत ज़्यादा गर्म रहेगा तो जलेबी फैल जाएगी और जलने लगेगी। तो मैंने मीडियम ही रखा है गैस को। तो एक बैच की हमारी जलेबी सीख चुकी है फ्रेंड्स। तो दूसरा बैच भी इसी तरीके से हम डाल देते हैं। कितने बढ़िया से बन रही है जलेबी का शेप, देखिए। तो आप बनाइएगा, हमें उम्मीद है आप अच्छी तरीके से बनाकर तैयार करेंगे। तो इसे मैं पलट देती हूँ, एक साइड में सिक गए हैं, दूसरी साइड भी सेक लेती हूँ। जितनी पतली जलेबी बनती है उतनी ही अच्छे से सिक के तैयार होगी और खाने में भी बेहद टेस्टी लगती है। तो मैंने चाशनी में डिप कर दिया है, जैसे जैसे मैं छानती गई डिप करती गई। तो चाशनी को ठंडा कर लेना था, ठंडी भी हो गई थी। तो मैं इसे निकाल लेती हूँ इसके अंदर से। ये देखने में बहुत ही सुंदर लग रही है और खाने में बहुत टेस्टी है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय दोस्तों, और बनाइएगा।